नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्लेन मिरर द्वारा बनाई गई छवि। या एक गिलास पानी में मोमबत्ती जलाने के बारे में क्या ख्याल है आपका? तो चलो हम आज यही देखेंगे। परीक्षण के लिए आवश्यक सामग्री, एक मोमबत्ती, एक कांच की चादर और एक पानी का ग्लास। व्यवस्था, कांच की शीट या चादर को मोमबत्ती और पानी से भरे ग्लास के बीच में लंबावत रखें। अवलोकन, मोमबत्ती जलाएँ और दूसरी तरफ़ कांच की शीट से बने प्रतिबिंब या छवि को देखें। बनाई गई छवि पानी से भरे ग्लास में जलती हुई मोमबत्ती की तरह दिख रही है। निष्कर्ष, मोमबत्ती की छवि कांच की प्लेट के पीछे उतनी ही दूरी पर होती है जितनी उसके सामने मोमबत्ती है। यहाँ कांच की प्लेट अधिकांश रूप से समतल दर्पण के रूप में कार्य करती है, इसलिए हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि एक समतल दर्पण द्वारा बना गया प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर होता है जितनी की वस्तु उसके सामने होती है। एडिथ वॉर्टन ने क्या खूब कहा है, प्रकाश फैलाने के दो तरीके हैं, मोमबत्ती या दर्पण जो इसे दर्शाता है। अर्थात या तो आप मोमबत्ती की तरह बन जाओ या दर्पण की तरह। धन्यवाद।